Hello everyone, so आज हम बात करेंगे Plims के GS1 के बारे में ठीक है थोड़ा सा हम paper को थोड़ा सा समझेंगे इसका थोड़ा सा analysis करेंगे syllabus का क्योंकि जो Plims का syllabus होता है बहुत ही short होता है थोड़ा सा उसको खोलेंगे और दिखेंगे किस तरीके से question आते हैं हमारी strategy किया होने चाहिए और साथ इसाथ मैं आपको थोड़ा book list भी पता दूँगा ठीक है तो it is going to be very very important एक नया insight आपको मिलेगा तो please ध्यान से सुनिएगा जो भी मैं बोलूं सबसे पहले हम बात करते हैं macro syllabus की देखो आपको पता होना चाहिए देखो सबसे पहली चीज़ तो यह है कि अगर आप syllabus को याद कर सकते हो तो it is going to be very very helpful for you देखो syllabus अगर आपको पता रहेगा आपको पता रहेगा किया आ क्या रहा है और जो subjects हैं उनमें से भी उनमें उनकी जो micro topics हैं ऐसा नहीं है कि आपको इतना detailing करनी है जैसे आज की date में होता है कि बड़ी-बड़ी booklet मिलती है हर एक subject का बहुत ही micro analysis किया रहता है उसकी need नहीं होती है क्योंकि अगर आपके resources एकनम trustworthy हैं आप उसको पढ़ो and macro यानि कि एक साथ या बहुत सारी चीज़ें cover कर लोगे तो थोड़ा सा time बचाना चाहिए ऐसे नहीं कि एक-एक topic को ढूंड रहे हो फिर पढ़ रहे हो it will simply waste a lot of your time seven components होते है मेर इसमें जो हमारे main core subjects है history, geography, political economy ये तो चार होते होते है current effects होते ही है पांच और साथ में थोड़ा general science है जिसमें की तोड़ा सा science and tech वाला part आ जाता है और कुछ basic science के concepts और एक बस्ता environment which is very important ठीक है, चालिए ये सारे components है तोड़ा सा दिखा देते है current effects हो गया उसका रहा हिस्ट्री हो गया history of India यहाँ पे world history नहीं आती है history of India ध्यान रखना plus Indian national movement India and world geography Indian policy and governance मैं कहूंगा, इसमें तो सब को ही पता है एक मात किताब आती है famous लक्षमी गान उसे पढ़ लो ऐसा भी नहीं है कि उस किताब से सब कुछ हो जाएगा तो आजकल कह paper थोड़ा change हो रहा है आजकल वो concepts पर जाता focus कर रहे हैं application पर जाता focus कर रहे हैं थोड़ा सब philosophical side में थोड़ा सब जाता focus कर रहे हैं तो इसलिए जो 11th class की जो NCITs हैं उनका भी एक अच्छा कासा यहां पर role play होता है तो बात करेंगे इसके बारे में आगे, चिंता मत करिए economic and social development देखो, सिर्फ economics नहीं आती है यहां पर एक key factor है social development तो जो भी schemes हो गई, जो अलग-अलग social factors हो गए जिसे poverty and employment यह सारी चीज़े भी add हो जाती हैं यहां ऐसे नहीं कि hardcore economics यहां पर आ रही है economics के जो concepts हैं वो भी आते हैं साथ में एक social factor यहां पर include हो जाता है उसके बाद बहुत ही dynamic paper है फिर इसके बारे बात करेंगे environment है, देखो जो forest service वाले होते हैं वो भी films same देते हैं तो इसलिए environment के question थोड़े जाद आ जाते हैं ठीक है, तो इसलिए और general science होगी है, basics आपके science के concepts along with थोड़ा science center कि जो जो नई technologies जो develop हो रही है जो नई-नई achievements है ठीक है, ना सिर्फ इंडिया में, बलकि world में भी वो उस तरीके से question आ जाते है ठीक है, चलिए सबसे पहले हम बात करते है history की तो मैंने एक मैं, देखो, plims का syllabus है अगर आपने mains का syllabus अच्छे से समझा है तो plims कभी आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि यह कह सकते हो कि जो subjects आपके plims में है और वो ही subject जो आपके mains में है तो mains का syllabus थोड़ा सा defined है तो mains का syllabus अच्छे से समझो, plims का समझ जाओगे same topics है, same चीजे है बस फर्क क्या है, mains में हमें थोड़ा सा subjective approach रखनी पड़ती है और mains में, plims के लिए हमें थोड़ी सी factual approach रखनी पड़ती है objective approach रखनी पड़ती है, ठीक है that's it, यह मैंने कुछ important topics mention कर रहे हैं जैसे pre-historic हो गया, early iron age हो गया ancient से, IVC plus major sites question आ जाता है, आपको sites दे दी, 3-4 उसमें से पूछ लिया जाएगा jainism से आ जाता है, medieval में बात करते हैं, जो early medieval इंडिया हो गया, major dynasties हो गये जो आपके पलवास, चलुक्यास, प्रतिहारास छोलास, यह सब चीज़े, आपको idea हो नचीए medieval का मैं बोलता हूँ एक चीज़ मैं बोलूँगा कि medieval के मानते हैं कि questions जादा नहीं आते हैं, कभी 2 आगे, कभी 3 आगे 100 में से, बट इसका अब तभी यह नहीं कि आप पूरा छोड़ दोगे बट जो important chapters उनको तो पढ़ो कम से कम, क्योंकि इनमें से questions आसान ही आएंगे, मतलब 3-4 अगर questions medieval से आएंगे, तो उने से 3 बहुत आसान questions होगी, जिसने एक reading भी करी होगी वो solve कर लेगा, यानि कि आप अगर medieval एक नम छोड़ के चले जाते हो, तो आपके 5-6 number का सबसे बड़ा loss हो जाएगा, पिलम्स में बिल्कुल इसके पारे में, आईए नहीं ancient में क्या है, medieval में क्या है, तो art in culture में भी आपको दिक्कत आएगी तो ये सारी चीजें interconnected है, UPSC बहुत सोच समझ के उनों ने चीजें रखी है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक strict separation नहीं है कि ancient medieval ठीक पिलम्स में है और आपको अगर मेंस की तियारी करने तो उसके लिए ठीक, art in culture connected है अगर ancient में किसी ने command अच्छी कर रखी है medieval में command अच्छी कर रखी है तो उसको art in culture में उतना help होगा समझ रहे है, 13th and 15th century हो गया ठीक है, डेले सलतनत important है, खल जी, slave जो अलग अलग जो, you know, dynasties है this is very important vision empire, बहुत important है हर साल question आता है, आप उठा के देख लो ठीक है, अगर हम modern की बात करते है advent of European in India, ठीक है अलग अलग जो Portuguese आये थे French हो गए, इनके बारे में पता होने चेक काब आये ठीक है, पहले जो नोने अपनी इंडेस्ट्री कहां पर establish करी थी, जो foreign, जो travelers होते हैं, कौन थे Mughal time पर कौन से आये थे, और किसने कौन सी चीज़ observe करी थी, किसकी कौन सी किताब थी, इस तरह के question आ जाते हैं, ठीक है British expansion हो गया, kinetic wars हो गया, economic impact, ठीक है और जो कैसे revenue system था उनका, तो उसने कैसे, जो India के जो लोग थे, उनको impact कैसे किया, कौन-कौन सी policies के थूँ, तो ये सब पता होना चीज, ठीक है 1857 से पहले, और 1857 के बाद में, क्या changes आये थे, ठीक है, फिर revolt हो था 1857 का, और भी जैसे कुछ points है, जैसे jainism हो गया, ठीक है, नहाश वर्दन period हो गया, माजन पदाज, उपनिशत से आ जाते हैं, question मौरेन अंपायर हो गया, संग्दम period, अशोका, very important अशोकन period हो गया, अशोकन inscription, very very important, ठीक, question जाद एतर आ जाते हैं, ठीक है, और different religions, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, medieval में तो आपका जो मौगल अंपायर है, मौगल जो phase है, बहुत important, especially first half, आपका, अकबर का period हो गया, और अजेब का, यह बहुत, बहुत important है, और जैसे इसमें यह भी आता है, कि हमें किन के time पे जो painting है, फ्लरिश हुई थी, तो इस तरीके से they can ask anything, ठीक, की points दो लेते हैं, तान से इन से related question आ जाता है, ठीक है, जो अलग, जो आपके code man है, तो उन से related question पूछ लिया जाता है, ठीक, जैसे आया था, एक question आया था, कि जो जागिरदार है, कौन होते हैं, ठीक, जागिरदार होगे, जामिनदार होगे, निए difference किया है, तो इस तरीके से question आ जाते है, महाराथास होगे, या इंडियन states होगी, लेटर मुगल है उनका decline, कैसे decline होगा था, क्या factors थे, तो कुछ यह थोड़ी चीज़े, और plans में आपको चीज़, क्या focus याद रखना है, plans you need to keep in mind की, what were the factors, वो factual चीज़ें क्या थी, year very very important, भाई, कौन सा particular year था, किस year पे कौन से organization form भी थी, इस organization के president कौन से थे, यह particular किताब, यह किस ने लिखी थी, यह biography है, किस ने लिखी थी, यह statement किस ने अपनी किताब में mention किया था, समझ नहीं, जैसे home rule, आपका movement हो गया, home rule league हो गया, तो कौन थे इसके president, किस ने establish किया था, भाई, आपका lahore session कहां पे हो आता, ठीक, आपका लखनाव pact कब हो था, extremist और moderates कब साथ में आये थे, और कब अलग होए थे, कैसे होए थे, यह factual चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, इस इस वेरी वेरी important, जैसे आपका round table conference दे गहांदी जी ने किस वाले में participate किया था, ठीक है, यह सारे चीज़ें होगे, chronology हो गई आपकी, कि कौन सार्मेंट पहले होगा था, कौन सा बात में होता, कई बार तो कुछ events हैं से जो एक ही साल में होए थे, तो वहाँ पे आपको date और मत याद रखने की ज़रत है, ठीक है, जैसे peace and tribal, other movements होगे, international movement, अलग-अलग phases में होगा था, तो तीनो phases आपको पता होने चीए, ठीक, उनका importance, तो यह सारी चीज़ें होगी, तो आपका history है, ठीक, अगर मैं history की बात करता हूँ, इसको कैसे cover करने, अगर मैं book की बात करता हूँ, मैं सच बता रहा हूँ, ancient plus medieval, आपकी जो old NCRT है, more than sufficient है, बस, आपको कहीं और जाने की जरुरत ही नहीं है, old NCRT, एक-एक किताब, खतम बात, modern की मैं बात करता हूँ, वैसे तो आपकी जो बिपिन चंदर है, old NCRT, तो वैसे तो इससे काम चल जाएगा, लेकिन modern maze में भी आता है, और थोड़ा सा understanding अपनी wide garnium को, तो इसलिए spectrum add कर देनी चाहिए आपके, अगर अगर आपनी old, you know, NCRT अच्छे से पढ़ लिए, तो इस बस तीन किताबे, चार किताबे, that's it, उसके बाद तो देखो, होता क्या है न, अब experts यहीं चीज में confused होते हैं, कि यह सारा पढ़ लिया तो सारा slayvus cover हो जाएगा, पहली बात तो यह हैं कि slayvus इतना wide होता है, इतनी सारी चीज़ें होती हैं, कि 100% तो कोई cover नहीं कर सकता, इतना आप cover कर लोगे कि अगर बागी जो experts हैं, उनसे आप जाद स्कोर कर सकते हो, और अगर आपने practice अच्छे से कर रहें, क्योंकि देखो practice भी करनी होती है, बहुत से इनी मैसे ऐसे concept बना देंगे, आपको इनी मैसे ऐसे question बना देंगे, जो शायद आप answer ना कर पाओ, तो समझने के लिए, उसको टैकल करने के लिए practice करनी पड़ती है, that's it, फिर practice का काम आएगा वापे, जोग्रफी के हम बात करते हैं, जोग्रफी में एक आपका Indian geography हो गया, Indian geography में location हो गया, पता होना चाहिए, कि बहुत जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, कहां से पास होता है, ठीक है अच्छे से पता हो न चाहिए, latitudes क्या है, longitudes क्या है, physical features हमाले, ठीक है, हमाले के बाRA के बार आपको पता होना चाहिए, किन states से पास होता है, ट्रांस हमाले क्या होता है, ठीक है, outer हमाले, inner हमाले, northeastern hills क्या होता है, पता होना चाहिए, plains हो गया, plat T, लिफर system हो गया, जो मा आड़ा इस्ट मॉनजून है वो कैसे एंटर करता है कैसे एक्सेट करता है ठीक है अलाग अलाग जो फीचर्स होते हैं लाग अलाग जो आपको पता होनी चैहए ति कॉन सा सश्टेट है काहाँ, कौ सा मिन्रेल 되면 जाता हुआ जाता है ठीक है इस तरही चीजिजें इंडस्ट्र हो गया, dry deciduous क्या होता है ये थोड़ा सा आपको idea होना चाहिए, soil के बारे में पता होना चाहिए, अलग-अलग soils है black soil है, black क्यों होती है, उसका formation कैसे होता है, कौन सा crop उसमें अच्छे से, you know, grow हो सकता है red soil हो गया, let red soil हो गया low me, sandy, ये सब चीज है, ठीक industry, transport, energy, population इस तरीकी से आपको थोड़ा चीज़ों को पढ़ना है मैं इसलिए तो, slabers बहुत वाइड है, ठीक मतब ऐसा नहीं है, slabers की, यूपे से कुछ भी पूछ लेगा but the thing is कि there are certain tricks, और वो trick होई होता है previous year question में, अभी आगे बताऊंगा वरना इतनी बड़ी चीज़ है, आपको कैसे पता कि किस चीज़ पर आपको जादा फोकस करना है सारा ही important है, इनको पढ़ने बैठ होगे time लगे को और पढ़ना भी है, obviously but इसके कुछ tricks होते हैं, जो मैं आने वाले slides में आपको बताऊंगा ठीक है, जैसे हम wall geography की बात करते हैं universe हो गया, art का interior हो गया, crust हो गया कितनी उसकी length होती है, ठीक है कितनी depth है उसकी latitude, longitude, equator equator किन country से पास होता है, latitude कहां से पास होता है longitude किन country से पास होता है ठीक है, sorry, not latitude, longitude Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn कहां से पास होता है, इस तरह किसे questions यूपिस ने पूछे है mapping के based questions होगे, जैसे geomorphology होगिया, ठीक है climatology होगिया, hydrosphere, ये सब चीजे होगी, ठीक, mapping के बारे में जैसे मैं आपको एक idea दूँगा, जैसे mapping होता है mapping पे हलाकि में एक different section ज़रूर लगँगा because it is very very important, चार-पांच questions तो आई जाते हैं mapping से, 3-4 तो 7-8 questions आ रहे हैं अगर एक particular domain से, तो it is going to be very very helpful for you, mapping में जैसे अगर आपको mapping की practice करना है, मैं तो दो-3 तरीके बताता हूँ आपको, सबसे पहला आपका India और वर्ल्ट का political physical याद हो equator कहां से पास होता है, cancer की country से पास होता है, और Capricorn कहां से पास होता है, यह पता होना चाहिए, ठीक दूसरी बात आपको पता होने चाहिए, कि Mediterranean Sea के surrounding में कंट्री कौन सी है, Black Sea के surrounding में, Caspian Sea, Red Sea Yellow Sea, इन के surrounding में कौन सी country से, ठीक है, South China सी कहां पे है, Indian Ocean के आज जो आज में कहा है, बेंगल Arabian Sea, तो यह चीज आपको पता होने चाहिए, आपको एक base तयार हो गया, उसके बाद जब भी newspaper में कोई भी particular country अगर आती है, तो उसको search करो mapping को पैक्टिस करो, इंडिया की में बात करता हो ठीक है, कौन किस्स सट रखा है basically, दूसरी बात होगे कि अगर physical की में बात करता हूँ physical में आपको पहले तो यह पता होना चाहिए, Indian River System अच्छे से पता होना चाहिए, कि Indies कहां से originate होती है, कहां पे वो drain होती है, कौन-कौन से हिमाले के बारे में पूरा पता होना चाहिए, ठीक कहां से कहां तक वो stretch है पर North Eastern Hills के बारे में पता होना चाहिए Indogangetic plane के बारे में पता होना चाहिए कि कहां से, कहां कहां, यह Indogangetic region कौन सा है, ठीक, कौन-कौन से उसमें reverse major आती है, यह सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, तो इस इस वे में आपका मैपिंग का पी अच्छा का सा प्रेपर हो जाएगा The only thing is, you have to work hard दिना टफ थोड़ी है, महनत लगती है इन चीजों के लिए जो चीजे में आपको बताई है, इतना भी आगर आप प्रेपर कर दो तो आपका अच्छा का सा चांस हो जाएगा to score very well, but the thing is nobody does ठीक, चालिए हाँ, इसके book list की मैं बात करता हूँ प्लिम्स प्रस्पेक्टिस से मैं अगर बोलू ना तो atlas और 6-12 अगर कोई atlas of 6-12 भी अच्छे से पढ़ ले यानि mapping और 6-12 उसके प्लिम्स के लिए more than sufficient है, you need not to refer to any such high standard books कोई फायदा नहीं है geography के लिए प्लिम्स प्रस्पेक्टिस से this is more than sufficient अब बाकी वो trust करते नहीं है as prince तो उसमें हम क्या करें, बताइए Indian political governance मैं कहूंगा कि less complicated subject है आज चीएड में बच्चा बच्चा जानता है कि इसको कैसे prepare करना है, ठीक, लेकिन जो हमारा syllabus होता है, वो बहुत ही defined है, एक line का, प्लिम्स का syllabus है एक line का, तो उसमें क्या-क्या चीज़े हो सकती है प्लिम्स प्रेंबल है, very very important evolution of the constitution, जो अलग अलग जो acts हो गए, वो सारे पढ़ने पढ़ता है pits act हो गया, charter act हो गया, regulating act हो गया government of India act हो गया, independence act हो गया सारे पढ़ने आपको, schedules जातर question आजाता है, 1 to 12 schedules है कि कोई एक आपको statement दे दी जाएगी, बोल लिया जाएगी है किस schedule में आता है, इस सरी से question आजाएगा constitution of India होगे, basic idea, background, philosophy हमारी silent features होगे, borrowed features ये सारी चीज़े, citizenship fundamental right, very important और DPSP, most important questions आते ही आते हैं judiciary, executive legislature judiciary से questions अक्षर आते हैं executive legislature, ये तो key pillars है तो इन से questions बनने जाहिर है union, state government, union territory union territory से आजाता है भई, article कौन से associated है, emergency से लेटेड आ जाता है कि वाई, emergency के time पर कौन से आपकी जो fundamental rights है जो intact रहेंगे, तो you should know that center-state relation हो गया, ठीक इनके बीच में जो dispute होता है, जो कैसे resolve हो सकता है ठीक water dispute है, जो किस article में mentioned है ये सारी चीज़े, पंचायती राज हो गया, municipal corporation हो गया constitutional bodies, non-constitutional bodies जो कोई particular constitutional body आपके news में you know, दिख रही है, तो समझ लो कि exam में आने के उसके chances है, पूछे जाएगा कि आपको तीन-चार body दे दी जाएंगी, पूछे जाएगा इनमें से कौन सी constitutional है या फिर कौन सी non-constitutional है, पता होना चाहिए constitutional क्या होता है, non-constitutional क्या होता है statutory क्या होता है, ठीक, यह सारी चीजे, tribunal के बारे में हो गया, NGT हो गया, ठीक, SCST जो बाकी जो schemes है, provisions है क्या mentioned है मारे constitution में and current affair, बहुत ही dynamic subject है, तो current affair related तो यह सारी चीजे मैं कहूँ तो आपकी एक मात्र किताब है, ठीक, अगर मैं बात करूँ कि, इसको कैसे prepare करने देखो, सबको पता है लक्षमी कान, ठीक है यह तो ठीक है, लक्षमी कान किताब है, इसके लिए source, लेकिन मैं यह बोलता हूँ कि 11th class की दो किताबे होती है, एक तो political theory, बहुत ही, बहुत इसका relevance बहुत बढ़ रहा है, आजकी एट में positive liberty, negative liberty है न, जो harm principle है ठीक है, तो इस तरीके से questions काफिया है, जैसे marxism हो गया, liberalism हो गया, pacifism हो गया, यह कुछ concepts हैं जो आज का थोड़ी exam में देखे जा रहे हैं दूसी के किताब है, Indian Constitution at work, दोने land class की are the most important NCRDs उनको अच्छे से पढ़ लो, फिर लक्षमिकान पढ़ो आपका, जो static portion हो कावर हो जाएगा, उसके बाद भईया, आपकी मेहनत कितनी practice करते हो, और कितना up-to-date रहते हो, ठीक है ऐसा नहीं है, कि देखो एक चीज़ में बताता हूँ ऐसा नहीं है कि आपने ये, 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 ये सारी standard या फिर static किताब पढ़ लिए और plims निकल जाएगा, नहीं UPSC इस way में exam को form करता है इस way में question को बनाता है कि कोई इंसान जो रट के exam देने जायरा, उसका selection ना हो साफ सिदी से बात UPSC wants you to be aware वो देखना चाहता है, सामने वाले UPSC doesn't expect वो ये नहीं चाहते कि कोई ऐसा एस्ट आए जोसे दस पंदर किताब बिल्कुल पढ़के बिल्कुल रट के आ रखा है उने चाहिए सामने एक officer होना चाहिए हमारे ठीक है न, जो चीजों को समझ रहा है जो society में चीज़ें चल रही है जो मुद्दे उठ रहे हैं, क्यों उठ रहे हैं उनको कैसे tackle किया जा सकता है What is the importance? They don't want a robot They want a human ठीक है? तो इस चीज़ को जड़ा ध्यान रखना तो अगर लक्षमिगांद को रहते थे और बोले कि भाईया हो यह सारा काम And I'm going to clear the plans It's not gonna happen जो लिए Next नम बात करते हैं Economic and social development Again I will tell यहाँ पर it's not economics यहाँ पर pure economics नहीं है कि भाई सिर्फ GDP पूचेंगे पर capital income पूच लेंगे FPI, FDI यह सब नहीं यह तो पूचेंगे Economic के concept पूचेंगे But apart from that Social development ठीक जैसे कि ठीक है Economic concepts होगे अलग-लग जो sectors होगे Primary, Secondary, Tertiary कुछ concepts जैसे होगे ठीक है Inflation होगया ठीक Depreciation, Appreciation GDP, GNP, Lawrence Curve, Phillips Curve यह तरीके चीज़े होगे Economic growth and development उसके measurement ठीक है Financial market इन उसके instruments होगे ठीक Budget होगया Fiscal policy Monetary policy ठीक Monetary policy Committee is related होगया Money multiply है चलो यह तो conceptual base आगए अब थोड़ा सा Obviously banking structure के बारे में भी होगा ठीक Tax structure क्या है And the important thing is Economic planning ठीक Employment होगया Government schemes होगई Planning, Open Economy आपका जो वर्ल से रिलेटे होगया Sustainable Development Goal Millennium Development Goal होगई Carbon Tax क्या होता है Green Accounting Trade Concepts होगई कुछ आपके Trade Concepts जैसे होगई इसमें आपका FPI आगया FDI आगया ठीक Trade Barriers होगई तो यह Basically काफी mix-up है यानि कि इसमें एक तो Economic के Hard Concepts भी आएंगे Economic का Background यानि E-Land Class में जो E-Land Indian Economic Development आपने पढ़ी होगी उसका जो Background है वो भी पुछा जाएगा साथ इसाथ Social Development वाला Concepts यहांप अगया हो जाता है And apart from that Budget Economic Survey है जो present scenario है And apart from that One more thing comes And that is Your schemes Government schemes ठीक है इसको cover करने का तरीका किया बहुत complicated है To be frank असान करता हूँ सबसे पहले Current Affairs Monthly Magazine Plus Budget Plus Economic Survey Plus Yojna Plus Kurukshetra और Newspaper यह तो होगी है जिसे कि आपका Current portion एचसे से cover हो जाएगा Statically मैं बोलता हूँ कुछ नहीं Statically दो चीज़े 11 class की हो गई Indian Economic Development And साथी साथ एक किताब कोई भी Standard Book Follow कर लो चाहिए आप Sanjeev Verma सर की Follow करो Ramay Singh अगर Follow करते हो तो उसमें Slaibus Relevant पढ़ना जो unnecessary chapters है No need to read that और कुछ जो chapters जो exam में जिनका importance नहीं है तो उसको skip कर सकते हो ठीक उसके बाद स्रियाम सर की भी Follow कर सकते हो वो भी अच्छी किताब है मुनाल सर की भी Follow कर सकते हो वो भी काफी अच्छा Content Provide करते है तो इसमें आपकी choice है जिसमें आप comfortable हो Just read that But make sure you have limited time So do not invest a lot of time But important subject है इसमें ज्यादा time देना मंगता है ठीक है सबसे आदे important क्या जो चीज मैटर करते हैं Environment अगर Environment सेव नहीं है तो हम सेव नहीं है पहली चीज और दूसी बात है ये paper Indian Forest Service वाली भी देते हैं जो Forest की तियारी कर रहा है जो Forest Service का exam दे रहा है तो उसके लिए Environment के questions तो होंगे न इसलिए Environment से जादा questions आ जाते हैं अब कैसे questions आते हैं Basic question आ गया Environment के Biodiversity Animal and plant biodiversity हो गया ठीक है Asturies हो गया Mangroos Coral reef Wetlands Important topics Question हमेशा आता है इन से Concept of ecology Population हो गया Terrestrial aquatic ecosystem Nutrient cycle Carbon cycle Phosphorus cycle Sulfur cycle एक question हर साल आता ही आता है Land, forest, soil, energy, resources ठीक है Renewable क्या होती है, non-renewable क्या होती है Conventional, non-conventional India का क्या target इसरी किसी चीज़ है Pollution इसलिए लेटर आता है What are the factor causes, consequences Or क्या नहीं schemes launch हो रहे है इनको कैसे tackle किया जा रहा है International और India के लेवल पे Climate change, very very important concept उभर के आ रहा है आज की डेट में Laws और changes ना सिर जो इंडिया में बन रहे है But international level पे कौन कुन सी अलग summits हो गई ठीक है, art summits हो गया यह तरह की चीज़ है ठीक है And उसके बाद recent developments So, ठीक है You should be I mean, कहने का मतला है यह बहुत dynamic है यह बार आपने concepts clear कर दी And उसके बाद You have to be very well with the current इसलिए मैं कहता हूँ Newspaper वादी magazine अच्छे से पढ़ लो तीन आपके major subjects current पे बहुत depend करते है Policy, Economy, Economics and आपका environment और बहुत से है कि Newspaper नहीं पढ़ रहे है Monthly magazine भी नहीं पढ़ रहे है तो फिर बता हूँ ना कैसे काम चलेगा इसलिए मैं बोलता हूँ इसलिए मेजर जो concepts है वो clear हो जाएंगे And apart from that, it's just your current That's it ठीक है? चलिए Next, हम बात करते हैं आपका general science and science and technology देखो इसमें जो trending topics होते हैं जो basically आज की जो development जिन fields में हो रहे है जिनकी ज्यादा importance है ठीक है, जैसे space हो गया ठीक है, IT हो गया Nanotechnology, Robotics, Biotechnology, Defense, Nuclear Technology ठीक है, इस तरीके से इंपर आपको जादा फोकस करना है और जो important organizations है जैसे ISRO हो गया, DRD हो गया NASA हो गया, SpaceX हो गया यह क्या-क्याने चीज़ डेवलप कर रहे है यह भी हमको पढ़ना है ठीक है, अगें यह भी Dynamic है यह भी, you have to be updated with the current affairs ठीक, चालिए और अबिसी बाइलोजी में जैसे Cells, Genetics, Respiratory System, Nutrition Diseases, यह सारी चीज़ है अब इसको कैसे काफर करना है, देखो मैं यह recommend नहीं करूँगा कि 6-10 NCIT पढ़ो इतनी बल्की किताब हो जाएंगी, No Need इसमें आप जादा से यादा जो Biology है हमारी, ठीक है, Biology के और वो Environment में help करता है वो Environment में help करता है वो Environment में help करता है, विच ए Forgot to mention, Environment section में, जो Biology है उसके जो Last Chapter है, वो Environment में help करता है पर अगर आप चाहो, जो 6-10 है NCRT, इसको पढ़ेना नहीं, लेकिन एक जिस Go Through कर सकते हो मतब कि ठीक है, ये एक दिन उठाया, एक दिन उठाया And 6th Class की बुक एक बर Go Through कर ले उसमें कुछ जो Important Concepts हो गया Gravitational Force हो गया, कुछ Chemistry के के कुछ Key Elements हो गया, Reactions हो गया वो Key Points अप Underlying करके उसके Note बना सकते हो, एक दिन में काम कर सकते हो अगर चाहो तो, That's It उसे जाद उसमें टाइम नहीं देना है क्योंकि इसके बाद फिर आपका, जो भी है सारा Current Affair, That's It क्योंकि जो Current Affair Magazine हो गई उसमें भी ये कह सकते हैं कि जो ये चीज़ें आती हैं, Concepts आते हैं तो उससे related to static portion है, वो भी वहाँ पे covered रहता है और UPSC दे को वही चीज़ें पूछे की जो Current में है उसी का static पूछे की जो Current में है तो इससे थोड़ा magazines जो है वो काफी helpful रहती है इस scenario में ठीक है, अब थोड़ा सा बात करते हैं, Trend की Trend क्या होना चीज़ें, questions का per subject मतब क्या होता है ठीक है, अगर हम देखें, जो history है लगबग 14 से 18 के गरीब questions देखेंगे कभी 14, 15 आते हैं, कभी 18, 19 साते हैं जिसमें से अगर मैं बोलू ancient के इसमें तीन पार्ट होगे, ancient, medieval और modern ancient के लगबग वोई 2 से 3, modern के 2 से 3 और कम से कम आपके 7-8 मतलब medieval के 2-3 और modern के 7-8 आ जाते हैं पॉलिटी के लगबग 12 से 18 question आ रहे हैं तो अच्छा काता weightage है, पॉलिटी का एकनोमिस के काफी जादो question आते हैं और 15-20 question इसले ही हैं क्योंकि थोड़े economic के concept आ गए है कुछ scheme से related आ गया और कुछ आपका social development से related आ गया तो इसले काफी जादे इसका weightage है environment की बात करते हैं जैसे मैंने का ता forest service वाले भी exam देते हैं तो इसले 15-20 के गरीब range है और इसमें थोड़ा सा इन्वारिमेंट और जो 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 जोग्रफी है उसका कम से कम 25-40% तो तो तोड़ा यहीं पर confusion हो जाते हैं कि और इन्वारिमेंट का है जोग्रफी का है तो ठीक है थोड़ा सा मान के चल सकते हैं 16-20 और जोग्रफी में भी 8-12 वहना 8-12, 8-14 जिसमें 3-4 mapping के question हो गए 3-4 Indian physical features हो गए और 3-4 थोड़े बाकी topics related question हो गए साइंस में आगे है 8-12 जिसमें से जात-जातर जो questions है 60-70% वह dynamic होते हैं याई कि आपके current based होते हैं ठीक है और इन ही में current आफिर मैंने include कर रहा है ठीक है? चालिए तो कहने के मतलब यह है आपका economics हो गया आपका polity हो गया यह these two are the game changer for now हिस्टी में आपका modern हो गया ठीक और बाकी यह जो आपका environment है और जो आपका science and tech है यह बहुत ही current oriented है ठीक है? current refer की बात करता हूँ तो current refer को कैसे cover करें? मैं कहता हूँ अपनी approach को simple रगो बहुत सा क्या है? बहुत से spend क्या करते हैं? online भी summary पढ़ रहे हैं और magazine भी follow कर रहे हैं एक नहीं दो-दो magazine फॉलो कर रहा है कोई newspaper पढ़ रहे हैं dated दो-दो घंटे पढ़ रहे हैं उसके बाद P.I.B. की website पे जा रहे हैं इतना नहीं करना है मैं सच बताता हूँ सबसे पहली priority priority set उनीची current refer के मामले में ठीक है? जैसे मैं कहता हूँ भाई आपकी priority उनीची newspaper जादा नहीं लगब 30 minutes 32-45 minutes ठीक? उसके बाद आपकी priority उनीची जब एक monthly magazine है जो आप पकड़ोगे उस पे stick करोगे वन monthly magazine यह आपकी priority है ठीक? तीसी priority है योजना और कुरक्षित्र जब यह तीन चीजें हो जाएंगी उसके बाद आप और online resources या उन पे जो भी आपकी favorite educator है या online देखते हो या फिर offline कोई material buy करते हो उसके बाद करना पहले place इन तीन चीजना में command बना दो इन तीन को monthly basis पे अच्छे से पढ़ना revise करना समझना है start कर दो उसके बाद अगर आपकी नीड है तो please move forward क्योंकि बहुत से spend यह अच्छे से नहीं complete करते हैं यह तो छोड़ी देते हैं और यह भी नहीं पढ़ते हैं और फिर उसके बाद यह पढ़ने के बाद वो भागते हैं क्या एक जाएक जीन से पता नहीं होगा की नहीं होगा वो satisfaction नहीं मिल रहा है तो it creates problem and confusion ठीक है अब मैं कुछ important points बताता हूँ भई जो as an aspect आपको याद रखने है ठीक है जी पहला point तो यह है कि previous year questions is key to success जो भी चीज आज मैंने बोली है मैंने नहीं अपनी मज़ी से बोली है नहीं मैंने कोई कहानी बनाई है नहीं मेरा कोई ऐसा सूत्र है simple सी बात है मैंने PYQ को किया बहुत अच्छे से analyze मैंने last 10 years के जो previous year questions है इनको बहुत अच्छे से analyze किया बहुत अच्छे से मैंने solve किया है बहुत अच्छे से समझा है और मैंने देखा है कि एक साल में जो question जो topic आ रखा है वो अगले साल में exactly repeat हो रखा है तो PYQ की अगर आप भी चाहते हो कि आपकी understanding बड़े regarding the exam तो प्लीज इसमें command बना दो कभी भी किसी से पूछने की ज़रत नहीं पड़ेगी कि अब कैसे पढ़ू क्या पढ़ू NCIT helps in strong foundation बहुत misconception यह होता है बहुत से सोचते हैं कि NCIT जे exam clear हो जाएगा नहीं आपकी नीव मजबूत हो जाएगी पर कि अगर आपका नीव मजबूत होगी उसके आपट जिदनी आप floor बनाना चाहो बना सकते हो लेकिन अगर नीव ही आपकी कमजोर हो गई तो आप कितना भी उपर building बना लो एक नए एक दिन वो कोलापस होने के कागार पर आएगी ही आएगी तो यू हाव तो मेक शूर कि NCIT आप अच्छे से पढ़ो क्योंकि अगर आपका बेस मजबूत है तो फिर आप चाहे लक्ष्मि गांद पढ़ो चाहे स्पेक्टरम पढ़ो करने अफेर परो वटेवर यू स्टड़ी आपको दिककर ने आई क्योंकि आपके कंसेट क्लिया है इस वाल अबाट चाहे उप्सेट इस अबाट कंसेट इस नौट अबाट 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 इस नौट अबाट जस्कोरीं अब आपने देखा स्लेबस हैं एक ऐसा रिसोर्स पकड़ो ना जिसमें की लगबग लगबग सारा जो की पॉइंट्स है जो स्लेबस है कंप्लिट हो जाए बहुत से लक्षमिगान भी पढ़ रहे हैं बहुत से फिर उसकी महरदन सीरीज भी देख रहे हैं उसके बाद ऑनलाइन कोई क्रैश कोर्स करा रहा है वो भी जॉइन कर रहे हैं वाई एक सोर्स पकड़ो खतम अपनी बुक लिस्ट मैंने जो आपको बता है उस पर स्टिक कर रहो खतम बात more than sufficient है कुछ ऐसे चीजे होती हैं जैसे amendments, articles, year कुछ ऐसे concept जो याद नहीं हो पाते हैं समझ में नहीं हा पाते हैं कुछ चीजे याद करनी पड़ती है कुछ चीजे आप समझोगे, कुछ चीजे याद करोगे ठीक तो जो चीज समझने लाइक नहीं है उसको सीधे याद करना पड़ता है और बार बार रिवाइस करते रहोगे तो चीजे थोड़ी सी याद हो जाएंगी ठीक फोकस मोर ऑन हेवी सब्जेक्ट्स जैसे की एकनॉमी ठीक है पॉलिटी ठीक और आपका जैसे इनवायरमेंट हो गिया इन सब्जेक्ट्स पे थोड़ा जादा फोकस करो क्योंकि देखो तीनों ही डैनिमिक सब्जेक्ट्स है करेंट में अच्छी कमांड रहेगी तो और इनकी प्रोबिटीव तो जादा है अगर आप एंचेन मेडिवल को पढ़ते हो तो उतना ही टाइम अपको उससे भी कम टाइम लगेगा आपको लक्षमी कांड कार करने में लेकिन अचेन मेडिवल से आपको रिटेन मिलेगा मुश्किल से आट बस नंबर लक्षमी कांड से मिल जाएगा 15-16 नंबर तो पहले उस subject को target करो जिससे आपका जो questions सही होने की जो probability है वो बढ़ जाए उसके बाद जो छोटे मोटे subjects उसको target करो क्योंकि major subjects अगर आपने कर दिये आपका tension कम हो जाएगा यह मैंने just a classification करा है कि 30 easy question आते हैं कोई अगर साल बर basic books जो मैंने mention करी है थोड़ा बहुत भी preparation करता है 30 questions उसके range में आ जाएंगे moderate होते है 40 यानि कि थोड़े बहुत effort करने पड़ता है थोड़ा और hard work करोगे तो 40 इनमें आपको common sense लगाना है logical guess work करना है elimination method यूज़ करना है wild guess करना है यह वो questions होते है hard questions are 30 इन 30 को थोड़ा avoid करना पड़ता है exam में ठीक है इन 30 में से 20-25 हैसे होंगे जो बिल्कुल blank कुछ नहीं पता हूंके बारे में तो UPSC बीच बीच में डालता है एक दो तीन questions आसान दे दिए चार पांच छे साथ tough questions दे दिए ताकि S-Pen घवरा जाए UPSC मेंने का आपको test कर रहा है आपकी limits को test कर रहा है कि सामने वाला अगर ऐसे घवरा गया एक paper देखे वो घवरा गया तो कल को को कोई बड़ी आपता आगी तो वहां तो दिखा बढ़ेगी न तो UPSC is testing you from now only कि सामने वाला बंदा officer बने लाइक है कि नहीं है that is it इतना यह जो पूरा process है आपको knowledge के लिए थोड़ी चेक किया जा रहा है बैं knowledge तो जो चार साल से पढ़ रहा है पांच साल से पढ़ उसके बहुत knowledge आगी है तब तो भी उसको बना देना चाहिए था officer ऐसा नहीं होता है qualities they are looking for cutoff decrease हो रही है ठीक है तो थोड़ा सा देखो cutoff decrease हो रही है पहले 116 जाती थी फिर 107 गई 98-98 फिर उसका 92 अब 87.5 90s में अभी cutoff है तो इसका मतलब यह है कि एक जमाने में 2015-16 में होता था कि 98 अब करके आओ तब आपका कुछ possibility बनेगी 80-90 आज चेट में होता है भाई 60 करके आओ और इसमें accuracy रखो 90% आपका exam के लिए है तो कहने का मतलब है कि focus on accuracy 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 मतलब यह है आप काम question करो मतलब कि 60 या 65 करो लेकिन उसमें गलत कम हो ऐसा हो है क्योंकि बहुत से सब्सक्राइब करना है समझ रहे हो यह सारी चीज़ें क्या है देखो conclusion यह है three pillars to clear prelims प्रिलिम्स क्लियर करने के तीन पिलर से जब कुछ भी समझ में ना आ रहा हो कि क्या करूं कैसे करूं एकदम पढ़ लिया है कौन सी किताब पढ़ी है revise नहीं हुई है यह वो when everything is out of your hands तो वहाँ पे तीन चीज़ें है जो आपको मदद करेंगी ठीक है पहला है previous year questions previous year questions को daily alternative days पे weekly go through करते रहो करते रहो करते रहो I don't care अगर आपने कोई एक 4-5 साल के papers को अच्छे से पढ़ लिया है कोई फरक नहीं पढ़ दा है पढ़ते जाओ उसको उसको options को पढ़ो उसको options को पढ़ो उसको options के explanation डूलो just PYQ दिमाग में छप जाना चाहिए लिखके ले लो 25 topics PYQ से minimum आएंगे ही आएंगे आज मी मैं guarantee ले रहा हूँ चीज की अगले साल देख ले ना paper में ठीक है तो PYQ को go through करते रहो practice अलग-अलग mocks लगाते जाओ ठीक है mind की जो धागे है ना खुल जाएंगे तो फिर आपको थोड़ा सा लगेगा कि यार अच्छा इस तरीके से भी question पूछा जाता है तो जब आप पढ़ोगे तो it will be near mind कि मेरे को इस question को किस तरीके से target करना है और बहुत से क्या होता है जब हम answer यह जो mocks लगाते है mocks में क्या होता है कि बहुत से ऐसे कुछ चीजे रहेंगी बहुत से ऐसे questions पूछे जाएंगी जिनके answer हमें नहीं पता है तो उस बहाने वो questions के answer भी हमें पता चल जाएंगे जब हम उसका बाद में analysis करेंगे तो practice के फायदा होता है दो चीजे हो गई अगर आपको आता है और अगर नहीं आता है तो बहुत अच्छी बात है आपका confidence बढ़ेगा कि भाई मिरको आता है नहीं आता तो भी अच्छी बात है क्यों क्योंकि जो exam में आ सकता था question जो आपने अभी गलती कर दी at least exam दे के दिन तो आप गलती नहीं करोगे अभी आपको नहीं आता उसको पढ़ लो तो फिर आपके knowledge गीन हो जाएगा तो you are one step closer to your goal और at the end होता है revision जैसे मैंने का भाई बहुती conceptual factual चीज़ें आती है देखो nobody is super human ऐसा नहीं है कि एक बढ़ पढ़के सारा याद रहे revise करना पढ़ेगा आपको बहुत से spend ये शिकात करते हैं याद नहीं हो रहा है क्या करें? revise करो और कुछ नहीं तीन चीज़ें आपने करने हैं जब कोई चीज परते हो have an active reading, do active reading उस वक्त 100% concentration होना चीए don't think about social media, don't think about की सुबह ऐसा हो गया, कल ऐसा हो गया यह होगा, यह करो नहीं नहीं when you are studying उस ताइम पर you should be fully focused कि मेरे को जो मैं अभी कर रहा हूँ उस पर 100% देना है, तब ही आप वो चीज़ को लंबे समयता है written कर पाओगी दूसरी चीज़ है, कोई भी चीज़ पढ़ते हो mind में recall करो उसको, जो भी आपने concept पढ़ा उसको किताब बंद करके mind में recall करो कि देखो कि मैंने ये पढ़ लिया, में कोई याद हो रहा है नहीं हो रहा है, हो रहा है तो अच्छी बात है then proceed further, नहीं हो रहा तो उसको फिर से पढ़ो तीसी चीज़ है revise, revise again and again and again पहला rule में रही है, जो भी आज आपने पढ़ा है एक दिन के अंदर उसको revise करना ही करना है if you want कि उलम्बे सम्दक याद रहे फिर जो भी आपने हफ़ते बर में पढ़ा उसको again एक दिन निकाल के पूरे साथ दिन कर रिवाइस करना है और जो भी आपने starting के 26, 37 से 28 दिन पढ़ा आखरी के तीन दिन आपको सिर्फ revise करना है you have to give equal emphasis on revision also बहुत से क्या करते हैं यहां से पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं यह कुछ revise नहीं कर रहे हैं, पिछे का सब भूलते भी जा रहे हैं इसे बढ़के क्या फाइदा जब आपको पिछे को याद ही नहीं है exam day के दिन आपको याद ही नहीं है कि यह इस article का क्या provision है, ठीक है यह जो particular जो statement दे रखिये, यह किस amendment के तहत इंट्रूडीस हुई थी क्या फाइदा है यह रहे हैं, ठी, revision करना पड़ेगा ठीक है, तो this is important and last में कुछ नहीं है तो बस यह है भाईया, three pillars to glare, plimzis, previous year questions, revision and practice तो I hope यह वीडियो आपको बड़े अलगा होगा, क्योंकि इसमें देखो बहुत सारी चीजें जो मैं short time पे मैं बताना चाहता था, मैंने बताई जो फिर से वीडियो को बार बार देखना, कभी भी doubt या confusion है, ठीक है जो भी चीजे मैंने के हैं, please apply that in your preparation and trust me, आपको improvement एक महिने से लिखना हो जाएगा, ठीक है So that's it from my side in this topic, so thank you so much guys and all the very best and good luck